नमस्कार स्वागत है आपका कैपिटल टीवी में उत्तर प्रदेश की राजधानी बदलने वाली है CM योगी आधित्यनात ने इसके संकेट दिये हैं PM मोधी के साथ डिनर करने के बाद CM योगी के ट्वीट से UP की राजधानी बदलनी की चर्चा तेज हो गई है क्योंकि योगी ने मुगलों के समय के दिये गए नामों पर पहले भी हतोड़ा चलाया है अब लखनव को भी उसी तरीके से बदलने वाले हैं उत्तर प्रदेश की नई राजधानी को जानने के लिए देखिए रिपोर्ट योगी आदित्यनाथ जैसे ही उत्तर प्रदेश की सत्ता पर काबिज हुए वैसे ही मुगल काली नामों को बदलने का काम शुरू हो चुका है साथ ही ये कहना गलत नहीं होगा कि साल 2018 उत्तर प्रदेश में कई जगों का नाम बदलने के लिए हमेशा याद रखा जाएका मुख्यमंत्री बनने के बाद योगी आदित्यनाथ कई बड़े जिलों के नाम पतल चुके हैं यूपी सरकार ने सबसे पहले मुगल सराय का नाम पंडित दीन दयाल उपाध्याय नगर रखा तो उसके बाद इलहाबाद का नाम प्रयाग राज किया और फैजाबाद जिले का नाम आयोध्या कर दिया इन तीन जिलों के नाम बदलने के बाद अब यूपी में कई और जगों के नाम बदलने की भी मांग उठने लगी है प्रदेश में कई जिले ऐसे हैं जिनके नाम मुगल शाशकोन रखे हैं लेकिन अब सबसे बड़े शहर और यूपी की राजधानी का नाम बदलने की अटकलें तेज हो रही है। और इसकी वजह है CM योगी का वो ट्वीट जिसमें उन्होंने PM मोधी का लखनव में स्वागत किया है। CM योगी ने ये ट्वीट प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी का स्वागत करते हुए खीची गई फोटो को टैक करते हुए किया है। नाम बदलने के कोई संकेत नहीं दिये गए हैं। लेकिन सोशल मीडिया की दुनिया में बदली हुई भाशा के प्रयोग को एक बड़ी हिंट के तौर पर देखा जा रहा है। सीम योगी ने लक्षमन की पावन नगरी लिखकर अटकलों के बाजार को गर्म कर दिया है। लोगों ने तो नए नाम भी सोच लिये हैं। लक्षमन पुरी से लेकर लक्षमन नगर तक कई नामों की चर्चा हो रही है। लेकिन अभी तक सरकार या फिर किसी मंत्री ने ऐसी कोई घोशना या फिर संभावना नहीं जिताई है। पर योगी सरकार का पिछला रिकॉर्ड ऐसा रहा है जिसमें कई बड़ी बड़ी जगों के नाम को बदला गया है। तो अब नमबर लखनव का आता देख रहा है। सियम योगी अब यूपी की राजधानी कहे जाने वाले लखनव के नाम को बदल सकते हैं जिसका एलान आगे आने वाले दिनों में हो सकता है। नाम बदलने को लेकर हमेशा से विवाद और सवाल उठते रहे हैं। लेकिन उचारण में समस्या होती थी जिसकी वच्छा से ये नाम बदलिकाए हैं। लेकिन सियम योगी के ट्वीट के बाद यूपी में ये चर्चा शुरू हो गई है कि क्या लखनव का नाम लक्षमन जी के नाम पर हो सकता है। क्योंकि ट्वीट में सियम योगी ने लखनव को लक्षमन की पावन नगरी कहकर संबोधित किया था जिसके बाद चर्चा का माहौल बन गया। इस खबर में फुलाल अतना ही बने रहे हैं कैपिटल टीवी के साथ। नमस्कार।